नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीरपरीच दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक महतोपूर्ण जानकारियों को लेकर करके आएए आज हम सभी अमर बेल के फायदों को जानते हैं अमर बेल के गंजेपन से लेकर बवासीर तक बेहदलाफकारी उपयोग है तो इसलिए जानते हैं कि गंजेपन को कैसे दूर कर सकती है अमर बेल और बवासीर को कैसे छूमंदर कर सकती है अमर बेल गंजेपन, गठिया, जोडों के दर्द, बवासीर, चूट लगने पर बच्चों की लंबाई बढ़ाने, नजर कमजोर होने इत्यादी रोगों पर उपयोगी है आईए हम जानते हैं इसके विभिन रोगों में कैसे प्रियोग किये जाते हैं अमर बेल अक्सर पेणों की टहनियों पर फैली हुई पाई जाती है, अमर बेल बहुत कुमल रसीली हरी होती है, अमर बेल लगभग पूरे भारत वर्ष में पाई जाती है अलग-अलग राजियों में अमर बेल को आकाश बल्ली, कसूसे हिंद, स्वन लता, निर्मुली, आलोक लता, अमर बेल, रस बेल, आकाश बेल, डोडर, नूलू, तेगा, अंधा बेल, इत्यादी नामों से जाना जाता है अमर बेल पेंड की जड़, पेंड की टहनियों के अंदर से निकलती है, इसका मिट्टी से कोई लेना देना नहीं होता है, इसकी टहनी को किसी पेंड पर फेक दो, तो ये वहीं पर चढ़ने लग जाती है, और पेंड की टहनियों का रस चस करके जिवित रहती है अमर बेल मिट्टी में नहीं होती इसलिए आकाश बेल भी इसे कहते हैं हम अमर बेल गहरी पिली हरी रंग में पाई जाती है अमर बेल का आयुर्वेद जगत में विशेश अस्थान है तो आईए जानते हैं हम इसके फायदे सबसे पहले तो गंजेपन के लिए अमर बेल का प्रयोग गंजापन होने पर या बाल जढ़ने पर 30 ग्राम अमर बेल को पीस कर उसमें दो चमच तील का तेल मिलाकर सीर पर मसाज करने से बाल जढ़ना रुक जाता है और तूटे बाल पुनह आने लगते हैं अमर बेल बालों के लिए राम बार दवा मानी जाती है रोज अमर बेल को घोंट कर बालों को धोने से जल्दी फायदा होता है अमर बेल बालों से रूसी को जादू की तरह गायब कर देती है अमर बेल जूं को और जूं अंडे शिग्र नख्ष्ट करने में सक्षम है गठिया एवं जोडों के दर्द में अमर बेल का प्रयोग अमर बेल को घोंट कर पेश्ट बना लें गठिया जोणों के दर्द वाले अंगों पर लेप लगा कर पट्टी कर दें अमर बेल पेष्ट तुरंत गठिया और जोणों का दर्द एवं सूजन ठीक करने में सक्षम है बवासीर ठीक करें अमर बेल बवासीर होने पर 20 ग्राम अमर बेल का स्वरस लेकर यानि कि अमर बेल का रस लेकर इसको 5 ग्राम जीरा पाउडर और 4 ग्राम काली मिर्च पाउडर में अच्छे से घोंट कर एक गिलास पानी में मिला कर लगातार सुबह शाम 3 दिन पीने से खुनी और वादी बवासीर दोनो के साथ मिलाकर लगाने से घाओ जल्दी भर जाता है और दर्द भी नहीं होता है बच्चों की लंबाई बढ़ाने में अमर बेल का प्रयोग बच्चों की लंबाई तेजी से बढ़ाने में अमर बेल सक्षम है अमर बेल का एक चमच रस निकाल कर दूध में मिलाकर कम कद का नजर कमजोर होने पर आँखों पर सूजन होने पर अमर बेल का लेप आँखों की पलकों और माथे पर मालिश करने से धीरे धीरे फायदा होता है नजर तेज करने में अमर बेल सहायक है स्वस्त व्यक्ति को भी अमर बेल का सेवन महीने में एक से दो बार ज़रूर करना चाहिए अमर बेल कई तरह के रोगों को शरीर से दूर रखने में सक्षम है तो देखा दोस्तों आप सभी ने आज हम आप सभी के लिए अमर बेल के फायदों से जुड़ी हुए जानकारियां लेकर के उपस्तित हुए थे देखा आपने कितनी कारगर और फायदे मन साबित होती है अमर बेल अगर हम इसका सदुपयोग करते हैं तो अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक ऐ इसी ही महतोपून जानकारियों को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों